Hi everyone, last part के अंदर हम लोगों ने Next.js and Redux Toolkit का इंस्टॉलेशन कंप्लीट कर लिया था। अब हम लोग Redux Toolkit के folder structure, store and provider के बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग एक फोल्डर बनाएंगे, उसके अंदर जितनी भी हमारी Redux वाली फाइल्स बनेंगी ना, Redux Toolkit की फाइल्स बनेंगी, इसी पार्ट के अंदर बना देंगे। इससे आपको आइडिया लगेगा और आपको पता चलेगा कि अच्छा इतनी फाइल्स हम लोगों को क्रिएट करनी होती हैं और ये हमारा फाइल एंड Folder Structure बनता है Redux Toolkit के लिए। उसके बाद में स्टोर क्या होता है उसके बारे में बताऊंगा और स्टोर बनाएंगे भी। Provider क्या होता है, इसका यूज क्या है और Provider को भी बनाएंगे इसी पार्ट के अंदर। लास्ट में कुछ इंटरव्यू क्वेश्चन भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं related to Redux and Redux Toolkit. Fine, अब हमारे कोड के ऊपर आते हैं और एक फोल्डर बनाते हैं। वैसे तो आप फोल्डर का नाम कुछ भी रख सकते हो जो आपका मन करे। मैं यहाँ पे फोल्डर का नाम रखने वाला हूँ रिडक्स। अब आप बोलोगे कि ये तो Redux Toolkit आपको नाम रखना चाहिए ना। देखो Redux Toolkit भी आप चाहो तो रख लो, सर्विसेज रख लो, जो आपका मन करे वो रख लो। मेरे लिए सिंपल सा नाम बनता है रिडक्स, मैं वही नाम फॉलो कर रहा हूँ। परफेक्ट। आप इवन फोल्डर भी कहीं भी बना सकते हो, एसआरसी के अंदर बना सकते हो, ऐप के अंदर बना सकते हो। मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप ऐप के अंदर ही बनाओ और मैं भी यहीं पे बना रहा हूँ। सो, यहाँ पे एक मैं फोल्डर बनाता हूँ रिडक्स नाम से, एंड इसके अंदर जैसे मैंने आपको बताया फाइल्स हम लोग यहीं पे बना लेंगे। तीन फाइल्स बनाएंगे। सबसे पहले स्टोर वाली, इसके अंदर हमारा रिडक्स का स्टोर कॉन्फ़िगर होगा, राइट। स्टोर का यूज क्या है मैं आपको बताऊंगा। After that provider dot JS, इसके बारे में आपको बताऊंगा, और last one slice, slice dot JS, right. देखो इनका नाम आप जो मर्जी रख लो, Provider का नाम अगर आप एबीसीडी भी रखोगे ना तो भी चलेगा, ऐसा नहीं है कि नहीं चलेगा। स्टोर का नाम भी कुछ रख सकते हो, स्लाइस का नाम भी कुछ भी रख सकते हो। मैं इनके नाम Provider, स्लाइस एंड स्टोर इसलिए रख रहा हूं ताकि आपको फाइल को देखते ही समझ में आए कि इस फाइल का यूज क्या होने वाला है। Because जब tutorial देखते हैं ना तो उस टाइम पे बेस्ट चीज यही रहता है कि हमें नाम देख के समझ में आ जाए फाइल्स का और वेरिएबल देखते ही समझ में आ जाए उसका यूज, तो वो बेस्ट रहता है। परफेक्ट। अच्छा, अब बात कर लेते हैं कि इन तीनों फाइल्स का यूज होने वाला क्या है। वैसे तो मैं इसका ओवरव्यू आपको पहले दे चुका हूं जब हम लोगों ने आर्किटेक्चर वाली वीडियो बनाई थी, बट अगेन मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले स्टोर के बारे में, because store अभी क्रिएट करने वाले हैं हम लोग। देखो जितना भी हम लोग डाटा स्टोर करते हैं ना रिडक्स के अंदर, अब कौन सा डाटा स्टोर करते हैं आप, आप ये क्वेश्चन पूछ सकते हो। जो भी डाटा हम लोग हमारी एप्लीकेशन से पुश करेंगे रिडक्स के अंदर, ताकि हम लोग उसको दूसरे कंपोनेंट के अंदर एक्सेस कर पाए, राइट, वो डाटा सारा का सारा स्टोर के अंदर ही रहता है। तो इस फाइल के अंदर क्या मुझे कुछ वेरिएबल्स या फिर वो ऑब्जेक्ट वगैरह कुछ दिखेंगे क्या यहाँ पे? यहाँ पे हम लोग हमारे जितने भी रिड्यूसर्स होंगे उनको और स्टोर को कॉन्फ़िगर करेंगे, ठीक है। जैसा अगर मैं आपको एक स्लाइड दिखाऊं पिछले वाली, जो आपको ये वाला रेडक्स, रेडक्स स्टोर दिख रहा है ना, आप मान के चलो उसकी कॉन्फ़िगरेशन इसी फाइल के अंदर होने वाली है, ठीक है। अच्छा, और इसके अंदर हम लोग क्या करने वाले हैं, ये वाली चीज देखो आप, जो रिड्यूसर्स होते हैं ना, इसके अंदर आके हम लोग कॉन्फ़िगर करेंगे स्टोर के अंदर, इस फाइल के अंदर। अभी मैं आपको करके भी दिखाऊंगा, छोटा सा, छोटी सी चीज करके दिखाऊंगा, उससे आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा, ठीक है। तो रिड्यूसर से जो भी डेटा आएगा हम लोग इसके अंदर कॉन्फ़िगर उसको कर लेंगे, ताकि हम लोग उस डाटा को जहां आगे पहुंचाना है किसी और कंपोनेंट के अंदर आगे पहुंचा पाए, ठीक है। सिंपल है। तो इसके अंदर हम लोग को क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले कॉन्फ़िग स्टोर हम लोगों को Redux Toolkit से निकालना पड़ेगा और बाद में उसके अंदर जितने भी हमारे रिड्यूसर्स बनेंगे उनको वहां पे अटैच करते रहेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे नॉर्मली यहाँ पे लिख देता हूँ कॉन्फ़िग स्टोर। जैसे आप ये लिखोगे अपने आप इसको इंपोर्ट कर देगा। थोड़ा सा इसका साइज मैं बड़ा कर देता हूँ, राइट, ताकि आप उसको आराम से देख पाओ। ऑलराइट, बाद में इसको हटा देते हैं और यहाँ पे कर सकते हैं आप लोग एक्सपोर्ट कॉन्स्ट ले लो एंड then उसका नाम कुछ भी रख सकते हो। मैं यहाँ पे इसका नाम स्टोरी रख लेता हूँ और यहाँ पे हम लोग करेंगे कॉन्फ़िग स्टोर। कॉन्फ़िग स्टोर एक काइंड ऑफ फंक्शन होता है जिसके अंदर हम लोग यहाँ पे ऑब्जेक्ट के अंदर हमारे रिड्यूसर्स पास करते हैं, जैसे कि रिड्यूसर वन, रिड्यूसर टू, जितने भी हमारे रिड्यूसर, रिड्यूसर्स बनेंगे। और रिड्यूसर्स हम लोग कहाँ पे रखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन। जैसे मैंने आपको बताया था कि Redux Toolkit के अंदर एक्शंस एंड रिड्यूसर्स हम लोग स्लाइस डॉट जे एस के अंदर ही रखते हैं। तो यहाँ से हम लोग इंपोर्ट करेंगे, यहाँ पे अभी बनाने नहीं वाले बिकॉज अगर बनाऊंगा तो फिर तो पूरा टाइम इसी वीडियो के अंदर निकल जाएगा। हम लोग आने वाले पार्ट के अंदर बनाएंगे, यहाँ पे बनाएंगे, उनको एक्सपोर्ट करके यहाँ पे कॉन्फ़िगर करेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे रख लेता हूँ रिड्यूसर वन लिख लेता हूँ और मान लो यहाँ पे उसका है प्रोडक्ट रिड्यूसर, ठीक है। इसी सेम तरीके से आपके पास है रिड्यूसर टू, या फिर जो भी आप इसका नाम रखना चाहते हो, और यहाँ पे कर सकते हो सर्च रिड्यूसर, इस तरीके से, ठीक है। तो अभी हमारे पास कुछ वैसे रिड्यूसर बना नहीं हुआ, तो मैं यहाँ पे सिंपली क्या लिखूंगा, रिड्यूसर, और इसके अंदर इस तरीके से एक ब्लैंक ऑब्जेक्ट डाल देता हूँ, ठीक है। अभी के लिए मैं यहाँ पे ब्लैंक ऑब्जेक्ट रख रहा हूँ, परफेक्ट। सो इसका काम हमारा अभी के लिए कंप्लीट हो चुका है। अब आते हैं हम लोग Provider के ऊपर। Provider का सीधा सा काम ये होता है कि ये हमारी Redux Toolkit को और हमारे Next.js की एप्लीकेशन या फिर अगर React JS use कर रहे हैं तो वो उन दोनों को कनेक्ट करता है, उसका एक रैपर लगा देता है, ठीक है। जो हमारी Next.js या फिर React JS की एप्लीकेशन होती है उसके चारों तरफ लेयर बना देता है Redux की, Redux Toolkit की, ठीक है। अब कैसे बनाता है, अभी सबसे पहले मैं यहाँ पे एक एक चीज को यूज कर लेता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे Provider निकालूंगा। सो यहाँ पे Provider ये Redux से हम लोगों ने निकाल लिया। अगेन मैं यहाँ पे करूँगा एक्सपोर्ट और यहाँ पे हम लोग एक फंक्शन एक्सपोर्ट करने वाले हैं, ठीक है। उसका नाम आप कुछ भी रख सकते हो, मैं यहाँ पे रख लेता हूँ प्रोवाइडर्स, ठीक है। अब because अगर Provider रखूंगा तो बिल्कुल एग्जैक्ट सेम नेम हो जाएगा, बेटर है कि मैं थोड़ा सा प्रोवाइडर्स कुछ अलग नाम रख लूँ, ठीक है। इसके अंदर हम लोग यहाँ पे एक पैरामीटर लेंगे एंड इस तरीके से हम लोग इस फंक्शन के अंदर जो भी कुछ लिखना चाहते हैं वो लिख देंगे। और इसको मैंने क्लोज नहीं करा अच्छे से, इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे रिटर्न स्टेटमेंट लिखेंगे और रिटर्न के अंदर जो हम लोगों ने ऊपर से Provider निकाला है उसको एज अ कंपोनेंट यूज करेंगे इस तरीके से, ठीक है। अच्छा देखो, अब ये वाला जो Provider है ना, इसको हम लोगों को यूज करना है आ, हमारे लेआउट डॉट जेएस के अंदर, और वहां से हम लोग क्या पास करेंगे, चिल्ड्रन पास करेंगे। अभी मैं आपको पास करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो हम लोगों को यहाँ पे क्या मिलेगा, बेसिकली चिल्ड्रन मिलेंगे इस ऑब्जेक्ट के अंदर। सो मैं यहाँ पे करता हूँ children, so children and simply हम लोग इसके अंदर ऑब्जेक्ट लगा के यहाँ पे जो चिल्ड्रंस हम लोगों ने गेट करे हैं उनको यहीं पे लगा देता हूँ, ठीक है। अब ये चिल्ड्रन क्या है मैं आपको एक मिनट में और डिटेल में बताऊंगा थोड़ा सा, बट अभी के लिए थोड़ा सा सब्र रखो, ठीक है। और अब इसको हम लोग एक्सपोर्ट करेंगे हमारे लेआउट वाली फाइल के अंदर, ठीक है। सो जहां पे ये बॉडी है ना, इसको एक जस्ट एक एंटर मार लो, यहाँ पे सिंपली यहाँ पे लिखो Provider इस तरीके से, ठीक है। और Provider नहीं लिखना है, गलती से प्रोवाइडर्स लिखना है जो हम लोगों ने इस वाली फाइल के अंदर बनाया था, ठीक है। और बेटर अगर आप चाहो तो इसका नाम है ना, फाइल का नाम, वो भी प्रोवाइडर्स ही कर लो, वो थोड़ा सा इजी रहेगा ना, अदरवाइज हम लोग कंफ्यूज ही होते रहेंगे यार। इसका नाम मैं प्रोवाइडर्स ही कर लेता हूँ, ठीक है। और मैं इसको यहाँ पे कर देता हूँ येस, ताकि यहाँ पे इस फाइल का नाम भी चेंज हो जाए, ठीक है। और जो चिल्ड्रंस थे अब हम लोग यहाँ पे इसके अंदर पास कर देंगे। अब ये चिल्ड्रंस क्या थे, देखो ये है हमारी लेआउट फाइल, रूट जो सबसे ऊपर की फाइल होती है ना वो है ये। चिल्ड्रंस का यहाँ पे मतलब है कि जितने भी हम लोग कंपोनेंट्स क्रिएट कर रहे हैं वो यहाँ पे आ जाएंगे। पहले बॉडी के अंदर चिल्ड्रंस थे, अब हम लोगों ने Provider के अंदर चिल्ड्रंस डाल दिए और इस वाली फाइल के अंदर पास कर दिए यहाँ पे, ठीक है। अब इसका फायदा क्या है, देखो पहले चिल्ड्रन डायरेक्टली यहाँ पे लगे हुए थे और हम लोगों को यहाँ पे यूआई के ऊपर दिख रहे थे। अभी एरर है, ये अभी हट जाएगा, यहाँ पे हमें दिख रहे थे। अब हम लोगों को क्या करना था, Redux का यूज करना था, तो हम लोगों ने एक अलग से फाइल बनाई Provider वाली और उसके अंदर चिल्ड्रंस पास कर दिए। अब Redux का यूज क्या है, इस Provider के अंदर ना मैं यहाँ पे Redux का जो स्टोर है ना, जितना भी डेटा है उसको यहाँ पे पैच कर दूंगा, इंजेक्ट कर दूंगा, ठीक है, ताकि वो हमारी एप्लीकेशन के अंदर पास आउट हो जाए। अभी देखो, अभी इसके अंदर यहाँ पे है एरर, और अब मैं क्या करता हूँ यहाँ पे स्टोर, स्टोर नाम से इसकी प्रॉपर्टी होती है और यहाँ से स्टोर को इंपोर्ट करूंगा। ये स्टोर मेरा इंपोर्ट हो गया एंड इसको कर देता हूँ सेव। जैसे मैं इसको सेव करता हूँ यहाँ से मोस्ट प्रोबेबली एरर चला जाना चाहिए, नहीं गया। उसका रीजन एक ये है कि हम लोगों को इसको क्लाइंट कंपोनेंट बनाना पड़ेगा, यूज ठीक है, अब इसको सेव करेंगे, वापस से यहाँ पे आते हैं और देख सकते हो हमारा पेज परफेक्टली काम कर रहा है। सो देखो अभी हम लोगों ने क्या क्या करा एक बार के लिए समझते हैं। सबसे पहले हम लोगों ने Folder Structure क्रिएट करा, उसके अंदर एक स्लाइस वाली फाइल रखी जिसमें अभी हम लोगों ने कोई काम नहीं करा। एक यहाँ पे बनाया स्टोर, एक बनाया Provider. Provider क्या करेगा, इस कोड को मैं एक बार के लिए फॉर्मेट भी कर देता हूँ। Provider क्या करता है, हमारी जो Next.js की या फिर React JS की जो एप्लीकेशन होती है उसके चारों तरफ लेयर बना देता है रिडक्स की, ताकि हम लोग उसको यूज कर पाए। ठीक है, अब लेयर बनाने के लिए हम लोगों ने क्या करा, Provider यहाँ पे लिख दिया। ठीक है, और Provider के अंदर जितने भी हमारे कंपोनेंट थे, जितने भी हमारे Next.js का काम होगा वो यहाँ पे एज ए चाइल्ड पास कर दिया यहाँ पे, और Provider के अंदर स्टोर भी पास कर दिया, ताकि जितना भी हमारा रिडक्स के स्टोर में डाटा होगा वो हम लोग एक्सेस कर पाए हमारी Next.js या फिर React JS की एप्लीकेशन के अंदर। अब मैं दोनों चीजें क्यों बोल रहा हूँ बार बार, Next.js Redux JS, इसका Next.js and React JS, इसका रीजन ये है, आप चाहे Next.js यूज करो चाहे React JS यूज करो, दोनों के लिए फोल्डर, फाइल स्ट्रक्चर वगैरह, कोड फ्लो वगैरह बिल्कुल एग्जैक्ट सेम है। ऑलराइट, समझ गए, ठीक, ओके। सो अभी के लिए हमारा तीनों चीजें सेटअप हो चुकी हैं। अगर मैं यहाँ पे अब हम लोग तीन चीजों की बात कर रहे थे, फोल्डर की, स्टोर की एंड Provider की, तीनों चीजें रेडी हो चुकी हैं। अब बात आती है इंटरव्यू क्वेश्चन की, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछ सकते हैं रिडक्स का जो डाटा फ्लो होता है वो कैसा होता है। आप बोलो कैसा होता है मतलब क्या, लाल नीला तो होगा नहीं। कहने का मतलब होता है कि बाई डायरेक्शनल होता है, यूनिडायरेक्शनल होता है। अब बाई डायरेक्शनल यूनिडायरेक्शन का मतलब समझ लो पहले, इस चीज को देखो। बाई डायरेक्शन का मतलब होता है कि यहां से डेटा आगे जा सकता है, पीछे भी जा सकता है। वहां पे इस एरो की जो साइन होगा ना दोनों तरफ होगा कि इधर भी जा गया इधर भी चला गया। और यूनिडायरेक्शन का मतलब होता है कि एक ही डायरेक्शन में इधर चला गया, एक ही डायरेक्शन में होगा। तो इस डायग्राम को देख के भी आप बता सकते हो कि रिडक्स का जो डाटा फ्लो है वो कैसा होता है। वो होता है यूनिडायरेक्शनल, एक ही डायरेक्शन में फ्लो करेगा। आप यूआई से एक्शन, एक्शन से रिड्यूसर और रिड्यूसर से स्टोर के अंदर डाटा को भेज सकते हो। स्टोर से रिड्यूसर एंड रिड्यूसर से एक्शन, इस तरीके से कभी नहीं आएगा डेटा। ठीक है, हमेशा क्या रहेगा, व्यू यानी कि यूआई से एक्शन, फिर रिड्यूसर, फिर स्टोर और फिर स्टोर से डायरेक्टली यूआई के अंदर आएगा। ऑलराइट, दैट्स ऑल। कुछ कंफ्यूजन है, कुछ डाउट है, मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। एंड देखो आपके लिए वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना चैनल को, कमेंट सेक्शन में फीडबैक देना कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसके आपके पैसे नहीं लगते, तो प्लीज डू दैट बिकॉज इससे मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है। और ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर भी है। Thank you everyone, thank you so much for watching this video.